साथियों, आज एक-एक भारतिय का लक्ष 2047 तक भारत को विक्सित राष्ट बनाने का है दुनिया का वो देश जिसकी अर्थेववस्ता बहुत तेजी से आगे बढ़ रही है वो देश कौन सा है? हमारा भारत! दुनिया का वो देश कौन सा है? जो स्मार्ट फॉन डेटा कंजूम करने में नमबर बन है दुनिया का वो देश कौन सा है? जो ग्लोबाल फिंटेक एड़ोप्शन रेट में नमबर बन है हमारा भारत! दुनिया का वो देश कौन सा है? जहां सब से जादा मिल्क प्रोड़क्शन होता है हमारा भारत! दुनिया का वो देश कौन सा है? जहां इंटरनेट यूजर्स के मामले में नमबर दो पढ़ है हमारा भारत! दुनिया का वो देश कौन सा है? जो दुनिया का दूसरा सब से बड़ा हमारा भारत! दुनिया का वो देश कौन सा है? जहां दुनिया का तीसरा सब से बड़ा स्टार्ट अप इको सिस्टिम है! हमारा भारत! दुनिया का वो देश कौन सा है? जो अपने पहले ही प्रयास में मंगल तक पहुँच गया! हमारा भारत! दुनिया का वो देश कौन सा है? जिसने चंद्रमा के साउथ पोल पर अपना जंड़ा गाड़ दिया है! हमारा भारत! दुनिया का वो कौन सा देश है? जो एक बार में सो सो सेटलाइट बेजने का रेकॉर्ड बना रहा है! हमारा भारत! दुनिया का वो कौन सा देश है? जिसने अपने दम पर 5G टेक्नोलोजी विक्सित करके सबसे तेज रोल आउट किया है! हमारा भारत! साथ क्यों? भारत की उपलब्दी! हर भारतिय की उपलब्दी है! फिर देश सान में! भारत दुनिया की क्यारवे नंबर की एकोनोमी से पाचवे नंबर की एकोनोमी बन गया है! और आप जानते हैं मुझे हर भारतिय के सामर्थ पर कितना ज़्यादा भरोसा है! इसी भरोसे के दम पर मोदी ने एक गारंटी भी दी है! मोदी के गारंटी के आप जानते हैं? मोदी ने अपने तीसरे टम में मोदी ने अपने तीसरे टम में में भारत को तीसरे नंबर की इकानामी बनाने की गारंटी दी है! और मोदी की गारंटी यानि गारंटी पूरा होने की गारंटी! हमारी सरकार लोगों के जीवन स्तर को सुधारने के लिए उनकी परेशानिया कम करने के लिए लगातार काम कर रही हमने चार करोड से जानदा परिवारों को पक्का घर बना कर दिया है हमने दस करोड से जानदा परिवारों को नल से जलका कनेक्शन दिया हमने पचास करोड से जानदा लोगों को बैंकिंग सिस्टिम से जोड़ा है हमने पचास करोड से जानदा लोगों को पाँच लाख रुप्य तक के मुप्त इलाज की सुविदा दी है गाउद दियाद के लोगों को इलाज में दिक्कत ना हो इसके लिए हमने देड़ लाख से जानदा आईश्मान आरोग्य मंदिर बनवाए है साथियों आप मैंसे जो लोग बीते दिनों भारत गए वो जानते हैं कि आज भारत में कितनी तेजी से बड़लाव आ रहा आज भारत एक से बढ़कर एक आधुनिक एक्सप्रेस बे बना रहा है आज भारत एक से बढ़कर एक नए एरपोर्ट बनवा रहा है आज भारत एक से बढ़कर एक नए रिल्वे स्टेशन बनवा रहा है आज भारत की पहचान नएए आइडियाज नए इनॉवेशन की वज़े से बन रही है आज भारत की पहचान मेगा इंफ्रास्रेक्टर पोजेक्ट से बन रही है आज भारत की पहचान एक vibrant tourism destination के रुप्ने बन रही है आज भारत की पहचान एक बड़ी sports power के रुप्ने बन रही है और आपको सुनकर गर्व होता है जरूर होता होगा होता है ना साथियों आप सभी भारत में आई digital कृरांती को जानते हैं digital इंडिया की प्रसुंसा पूरी दुनिया में हो रही है इसका अलाब UAE में बसे आप सभी साथियों के भी हो इसके लिए हम प्रयास कर रहे हैं हमने UAE के साथ अपने रूपे कार्ड स्पैक को शेर किया है इससे UAE को अपना domestic कार्ड सिस्टेम डेवलप करने में मदद मिली है और जानते हैं भारत के सहयोग से बने कार्ड सिस्टेम का UAE में ने क्या नाम रखा है UAE ने नाम रखा है जीवन कितना खुपसुरत नाम दिया है UAE ने साथियों जल्द ही UAE में भी UPI शुरू होने वाला है इससे UAE और भारती एकाउंट्स के बीच seamless payment संभव हो पाएगी इससे आप भारत में अपने परिवार के लोगों को और आसानी से पैसे बेज पाएंगे साथियों भारत के बढ़ते हुए सामर्थने दुनिया को भी स्थाहित्व और समरुग्दी की उम्मीद दी है दुनिया को लगा है कि भारत एक बरोसे मन ग्लोबल ओर्डर स्थापित करने में शक्रिय भूमी का निभा सकता मुझे खुशी है कि आज भारत और येई मिलकर दुनिया के इस भरोसे को मजबूत कर रहे हैं आप सभी ने भी देखा कि भारत ने एक बहुत ही सफल G20 सम्मेलन आयुदित किया है इसमें भी हमने UAE को एक पार्टर के रुप्मे आमंत्रित किया ऐसे प्रयासों से हमारी स्टाटेजिक पार्टर्शिप भी नई बुलंदी की तरफ बढ़ रही है आज भारत को दुनिया एक बिश्व बंधू के रुप्पे देख रहे हैं आज दुनिया के हर बड़े मंच पर भारत के आवाज सुनी जाती है कहीं भी संकट आता है तो सबसे पहले पहुँचने वाले देशों में भारत का भी नाम होता है आज का मजबुद भारत कदम कदम पर अपने लोगों के सान्थ खड़ा है बीते दस वर्सों में आपने देखा है कि जहां भी विदेशों में बसे भारतियों को समझ से आई भारत सरकार ने तेजी से एक्शन लिया है युक्रेन, सुडान, यमन और दूसरे संकटों के दोरान फसे हजारों भारतियों को हम सुरक्षित निकाल कर भारत लाए दुनिया में बसे या दुनिया के अलग हिस्सों में काम कर रहे हैं भारतियों के मदद के लिए सरकार दिन, रात काम कर रही है साथियों भारत और युएई मिलकर 21 वी सदी का नया इत्यास लिख रहे हैं और इस इत्यास का बहुत बड़ा अधार आप सभी मेरे साथ ही हैं आप यहां जो मेहनत कर रहे हैं उससे भारत को भी उर्जाम मिल रही है आप भारत और युएई के विकास और दोस्ती को युही मजबूत करते रहें इसी कामना के साथ इस भव्य स्वागत के लिए फिर से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मेरे साथ बोले भारत माता की भारत माता की मेरे और आपके बीच में दूरी बहुत है इतलिए मैं आपके बीच में आपके दर्शन करने के लिए आने वाला हूँ लेकिन मेरी आप से प्रार्थना है कि आप जहां है वहीं बैठे रहोगे तो मुझे आपके दर्शन का सवभाग्य अच्छा मिलेगा तो मेरी मदद करेंगे आप पक्का करेंगे भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद मुझे देश से है प्यार बड़ा मैं दुनिया के साथ खड़ा विश्व है परिवार मेरा नाम है भारत मेरा